मेरा एक ये स्ट्रॉन्ग तरीके से मानना है कि हर पर्सन जो इन्वेस्टमेंट और trading करता है उसके कम से कम दो brokerage account और दो demat account होने ज़रूरी हैं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये क्यों ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, मैं करमवीर सिंह, apnatrader में आपका स्वागत है। तो क्यों ज़रूरी है दो demat account, पहले मैं इस पे बात करूंगा, फिर उनमें क्या क्या इशू आ सकते हैं उसकी बात करूंगा। तो पहले मैं फ़ायदे की बात करता हूं। देखो, सबसे बड़ा जो फ़ायदा है दो demat account या दो brokerage account, जैसे मान लीजिए जैसे एक मेरा ज़ीरोधा के पास अकाउंट है तो मैं दूसरा मैं धन के साथ अकाउंट ओपन करके रखा हूँ या PayTM Money के साथ मैं अकाउंट ओपन करके रखा हूँ। उससे फ़ायदा क्या है? सबसे पहला फ़ायदा ये है कि इसमें से एक अकाउंट को आप जो है वो long term के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें आपके long term इन्वेस्टमेंट्स रहें, और दूसरे अकाउंट को आप जो है वो trading के लिए यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे आप रेगुलर अपनी डे trading या swing trading या Option trading करते हैं। इसमें फ़ायदा क्या है, देखिए कई बार क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपने एच डी एफ सी जो है शेयर आपने होल्ड करके रखा है और लगभग आठ नौ महीने हो गए हैं, ठीक है, आठ नौ महीने हो गए, अब एच डी एफ सी थोड़ा सा नीचे आ गया है और आप trading के लिए उसे खरीदना चाहते हैं और आपके पास अगर एक ही अकाउंट है तो अगर आप उस अकाउंट में trading के लिए खरीदना चाहते हैं और मान लीजिए फिर तीन चार दिन बाद उसे बेचना चाहते हैं, तो ये करने में आपको नुकसान हो सकता है, क्योंकि आपका जो आठ महीने पुराना जो एच डी एफ सी के शेयर हैं जो उसी अकाउंट में पड़े हैं पहले वो बेचे जाएंगे। समझ में आया? नहीं, फिर से समझाता हूँ। देखिए, हमारे इंडियन मार्केट में या और जगह भी एक कॉन्सेप्ट होता है FIFO, F I F O, share buying और सेलिंग में ये कॉन्सेप्ट चलता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। यानी एक शेयर, जैसे एच डी एफ सी का मैंने एग्जांपल लिया कि एच डी एफ सी का जो शेयर आपने पहले खरीदा है उसके बाद आप और खरीदते चले गए हैं, लेकिन जब आप बेचने जाएंगे तो जो सबसे पहले जो खरीदा था वो बेचा जाएगा, जो लास्ट में खरीदा था वो नहीं बेचा जाएगा। तो अगर आपके अकाउंट में एक ही brokerage और demat account में अगर आपके आठ महीने पुराने एच डी एफ सी के शेयर जो है वो पड़े हैं और आपने अभी मान लीजिए कल या परसों और शेयर खरीदे और आप दो तीन दिन बाद उसे बेचने गए, तो वो अभी जो खरीदे थे शेयर वो नहीं बिकेंगे, जो आठ महीने पुराने जो शेयर हैं वो बिकेंगे। अब उसमें आपको नुकसान क्या हो सकता है, वो आठ महीने पुराने जो शेयर हैं वो चार महीने बाद long term कैपिटल में चले जाएंगे। यानी कोई भी आपके जो शेयर्स हैं जो आप एक साल से ज़्यादा होल्ड करते हैं उन पे long term capital gain tax लगता है और वो एक लाख रुपए के प्रॉफिट तक एग्जम्प्ट होता है, यानी एक लाख तक आप पे टैक्स नहीं लगता, उसके ऊपर टैक्स लगता है। तो अगर आपका एक ही अकाउंट हुआ तो वो पुराने वाले शेयर पहले बिक जाएंगे। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपने long term इन्वेस्टमेंट्स को आप अलग रखें और short term को अलग रखें। तो short term वाला अगर आपने जो है तीन दिन पहले खरीदा आज बेच दिया तो वो शॉर्ट वाला ही बिकेगा, क्योंकि लॉन्ग वाला दूसरे अकाउंट में है। और ध्यान रखिए, एक ब्रोकर के साथ आप एक ही demat account खोल सकते हैं। जैसे ज़ीरोधा के साथ आप एक ही अकाउंट खोल सकते हैं, PayTM Money के साथ एक ही अकाउंट खोल सकते हैं, धन के साथ आप एक ही अकाउंट खोल सकते हैं। एक ब्रोकर के साथ एक से ज़्यादा अकाउंट खोलना इलीगल है और खुलता भी नहीं है, क्योंकि आपको आधार और पैन देना पड़ता है, तो वो वैसे रिजेक्ट हो जाता है।
तो ये तीन मेरे हिसाब से जो है वो वो मेन ब्रोकर से आप इनके साथ अकाउंट खोल के रख सकते हैं। अकाउंट खोलना है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो तो इनमें से किसी को भी आप जो है वो long term का वो बना सकते हैं। long term में आपको जो है brokerage चार्जेस वगैरह भी नहीं लगता है। तो एक को long term में रखिए और एक में आप अपनी trading कीजिए। दूसरा एक और जो मुझे फ़ायदा जो नज़र आता है वो कई बार ऐसा होता है कि एक सिस्टम किसी कारणवश काम नहीं करता है। हमने कई बार देखा कि ज़ीरोधा में कई बार ट्रेड नहीं जाते हैं या प्राइसेस अपडेट होने बंद हो जाते हैं। कभी-कभी हमने जो है पेटीएम धन में भी ऐसा देखा है। तो इन सब में कभी-कभी ऐप में या उनके सर्वर में कभी कुछ इशू आता है और मान लीजिए उस समय trading की आपकी कोई पोजीशंस ओपन है, आपने ट्रेड लिया हुआ है जो आपको क्लोज़ करना है, तो आप क्या करेंगे फिर ऐसे टाइम में? ऐसे टाइम में अगर आपका एक ही trading अकाउंट है तो आप क्लोज नहीं कर पाएंगे और हो सकता है आपको लॉस हो जाए। तो अगर आपके एक से ज़्यादा trading अकाउंट है तो आप ऐसे में क्या कर सकते हैं कि दूसरे अकाउंट में उसकी रिवर्स पोजीशन ले सकते हैं। तो जब सिस्टम दोनों ओके हों तो दोनों को आप रिवर्स कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपने जो trading के लॉसेज जो हैं, जो सिस्टम फेलियर या प्राइसिंग not updating या फिर आपके ऑर्डर्स नहीं जा रहे हैं, इस तरह के जो किसी भी एक सिस्टम में जो फेलियर होते हैं उनसे आप बच सकते हैं आप दूसरे ब्रोकर में उसका अपोजिट पोजीशन लेके। सो, ये दो मेरे हिसाब से बहुत मेन रीज़न है जो मुझे लगता है कि कम से कम दो अकाउंट होने चाहिए। मैं तो तीन रखता हूँ एक्चुअली, बट एटलीस्ट कम से कम आपके पास दो brokerage या demat account होने ज़रूरी है। एक और चीज़ है जो कि मैं यूज़ करता हूँ लेकिन मतलब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वो है कि हर ब्रोकर के पास एक अलग-अलग तरह की फैसिलिटी है। है जैसे हम ज़ीरोधा को काफ़ी समय से यूज़ करते आ रहे हैं तो उनकी कुछ फैसिलिटीज़ हैं, उनके चार्ट्स वगैरह अच्छे हैं। जैसे हम धन पे जाएं तो धन की रेडीमेड स्ट्रेटजी है, पूरा मैंने इस पर सीरीज़ बनाया है, नीचे पूरी जो है प्लेलिस्ट का मैं लिंक दे दूंगा। तो जैसे आप धन में जाएं तो उनके बहुत सारे जो हैं वो रेडीमेड स्ट्रेटजीज़ वाले जो वीडियो हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। आप PayTM Money में जाएँ तो उनके कुछ चार्ट्स हैं जो मतलब फ्यूचर्स और ऑप्शंस के अच्छे चार्ट्स हैं जो जो PayTM Money में अच्छे हैं। तो हर इनके पास कुछ फीचर्स हैं, चाहे मैं ट्रेड किसी में भी कर रहा हूँ लेकिन उनका फीचर मैं ज़रूर यूज़ करता हूँ। तो अलग अलग फीचर्स के भी आपको एक साथ जो है फ़ायदे मिल जाते हैं। तो अगर आप दो या तीन trading अकाउंट अगर आप रखते हैं तो ये भी एक एडिशनल फ़ायदा है। इतना स्ट्रॉन्ग फ़ायदा नहीं है बट स्टिल एक फ़ायदा है। अब बात करते हैं कि नुकसान क्या क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो जो है वो नुकसान हो सकता है वो है AMC, annual maintenance charges. ये जो चार्जेस हैं ये कुछ ब्रोकर्स जो है अप्लाई करते हैं, कुछ ब्रोकर्स ऐसा है कि आपने वन टाइम पे कर दिया तो अप्लाई नहीं करते हैं। तो चेक कर लीजिए अलग अलग ब्रोकर से किसी का एएमसी होता है किसी का नहीं होता है। अगर एएमसी नहीं है तो फिर कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर एएमसी है तो उसमें यह है कि आपको एक जगह, दो जगह और तीन जगह आपको एएमसी देना पड़ेगा। तो ये एएमसी नॉर्मली जो है वो सौ रुपये से तीन सौ रुपये के बीच में एवरेज साल का होता है। ये एक एडिशनल खर्चा हो सकता है अगर आप दो या तीन अलग अलग brokerage and demat accounts use कर रहे हैं तो।
दूसरी एक और चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप दो या तीन अकाउंट आप खोल लेते हैं तो किसी भी अकाउंट को डॉर्मेंट ना होने दें। डॉर्मेंट कब हो जाता है, या जैसे हम फ्रीज या फ्रोज़न अकाउंट भी बोलते हैं, वो अगर आप उसमें कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं कर रहे हैं लंबे समय तक, मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं, I think शायद एक साल तक इतने टाइम में कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं कर रहे हैं, तो वो अकाउंट आपका फ्रीज हो जाता है या डॉर्मेंट हो जाता है। तो अगर वैसा हुआ तो आपको फिर से दोबारा री के वाई सी दोबारा से करके और फिर से उसे एक्टिव करना पड़ता है, तब आप उसके शेयर्स को आप ट्रेड कर सकते हैं। तो छोटा मोटा कोई भी जो ट्रांजेक्शन है वो करते रहिए, आप अपने अकाउंट को डॉर्मेंट ना होने दीजिए। और तीसरा एक जो बड़ा चीज़ है जो मेरे जैसे ट्रेडर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका बेनिफिट इसमें नहीं मिलता है, वो है कि आपके जो long term वाले जो शेयर हैं अगर आप उन्हें प्लेज करें तो वो एक अलग अकाउंट में है और उनकी प्लेजिंग का फ़ायदा, उनसे जो मार्जिन मिलता है वो आप दूसरे ब्रोकर के साथ यूज़ नहीं कर सकते। तो मान लीजिए जैसे आपने आपके जो long term के शेयर हैं वो ज़ीरोधा के पास है और आप डे trading जो है वो धन में करते हैं या पेटीएम में करते हैं, तो ज़ीरोधा में जो शेयर है अगर आप उनको प्लेज करें तो ज़ीरोधा में आपको मार्जिन मिलेगा, तो उन मार्जिन से आप trading जो है वो दूसरे ब्रोकर के पास नहीं कर सकते, उससे आपको trading उसी में करनी पड़ेगी। तो ये भी एक थोड़ा सा नुकसान है अलग अलग अकाउंट रखने में। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो फ़ायदा है वो है आपकी trading और investment दोनों अलग हो जाते हैं और फर्स्ट इन फर्स्ट आउट में आपके जो long term वाले आठ महीने, नौ महीने, दस महीने, ग्यारह महीने वाले जो शेयर हैं वो ऐसा नहीं होता कि भाई आपने एच डी एफ सी अभी तीन दिन पहले ख़रीदा, आज बेचने गए तो पता लगा कि आपके तो वो आठ महीने पुराने वाले शेयर्स जो हैं वो बिक गए, तो उससे आपको नुकसान हो सकता है, आपको long term capital gain का फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो ये सिंपल से प्रॉज एंड कॉन्स थे। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो give it a thumbs up और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। चलो बाय बाय, टेक केयर।